National capital territory of Delhi यानी Delhi के अब तक सात मुख्यमंत्री हो चुके हैं। Delhi लेजिस्लेटिव असेंबली के फॉर्मेशन को तो लगभग बहत्तर साल हो चुके हैं, लेकिन इन बहत्तर सालों में सिर्फ़ सात मुख्यमंत्री। ये नंबर्स हैं और भी ज़्यादा। हैरान इसलिए करते हैं क्योंकि शीला दीक्षित और Arvind Kejriwal के अलावा Delhi के किसी भी मुख्यमंत्री ने अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा भी नहीं किया। तो ऐसा क्यों है, आइए जानते हैं। साथ ही दोस्तों, हम आपके साथ बात करेंगे आज के वीडियो में Delhi के सभी सात मुख्यमंत्रियों की भी। कौन मुख्यमंत्री कौन सी पार्टी से था, इन मुख्यमंत्रियों की योग्यता क्या थी और Delhi के विकास में उन्होंने क्या-क्या किया। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की ये वीडियो। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के बाद भारत यूनियन ऑफ़ स्टेट्स यानी राज्यों का संघ बना। ब्रिटिश इंडिया के दौरान जिन राज्यों को प्रोविंस का दर्जा मिला हुआ था और जहाँ गवर्नर की हुकूमत चलती थी, उन सभी को भारत सरकार की तरफ़ से भी पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया। लेकिन Delhi, जो कि कमिश्नर्स प्रोविंस हुआ करता था, उसे स्पेशल यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया। शुरुआत में Delhi को असेंबली स्टेटस देने का भारत सरकार का कोई इरादा नहीं था, लेकिन फ्रीडम फाइटर, पॉलिटिशियन और जर्नलिस्ट देश बंधु गुप्ता ने अपने प्रयासों से Delhi को असेंबली स्टेटस दिलवाया। अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को Delhi में पहले विधानसभा चुनाव कराया गया। 48 में से उनतालीस सीटों पर कांग्रेस के प्रत्याशियों को जीत मिली, जबकि पाँच सीटों पर भारतीय जनसंघ के प्रत्याशी जीत हासिल करने में कामयाब रहे। चुनावी नतीजे में बहुमत हासिल करने के बाद देशबंधु गुप्ता को विधायक दल का नेता चुना गया। यानी ये तय हो गया था कि देशबंधु गुप्ता ही Delhi के पहले मुख्यमंत्री बनेंगे। लेकिन मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने से पहले ही एक हादसे में देशबंधु गुप्ता की मृत्यु हो गई। देशबंधु गुप्ता के जाने के बाद विधायक दल ने एक नए नेता की तलाश जारी की। कांग्रेस आलाकमान की ओर से चौधरी ब्रह्म प्रकाश यादव का नाम विधायक दल के नेता के रूप में आगे बढ़ाया गया। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जवाहरलाल नेहरू निजी तौर पर चौधरी ब्रह्म प्रकाश को Delhi का मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे। दिलचस्प बात यह है कि चौधरी ब्रह्म प्रकाश का जन्म इंडिया में नहीं बल्कि केन्या में हुआ था। सोलह साल की उम्र में वो अपने माता-पिता के साथ इंडिया वापस आ गए थे और Delhi के शाकुरपुर गाँव में रहने लगे। Delhi में रहते हुए ही वो स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ गए और क्विट इंडिया मूवमेंट में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। देश की आज़ादी के बाद वो राजनीति में सक्रिय हो गए और कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व के साथ मिलकर काम करने लगे। 27 मार्च उन्नीस सौ बावन को सिर्फ़ 34 साल की उम्र में उन्होंने Delhi के पहले मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। चौधरी ब्रह्म प्रकाश केन्या के नैरोबी शहर के विकास कार्यों से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे और वो ऐसा ही काम Delhi में भी करना चाहते थे।
मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए उन्होंने सबसे पहले Delhi के शासन व्यवस्था में सुधार करना शुरू किया। इसके बाद उन्होंने रूरल और एग्रीकल्चरल इंप्रूवमेंट की ओर भी ध्यान देना शुरू किया। एक मुख्यमंत्री के तौर पर चौधरी ब्रह्म प्रकाश बाकी राज्यों के मुख्यमंत्री की तरह ही पूरी आजादी के साथ काम करना चाहते थे, लेकिन केंद्र की कांग्रेस सरकार को यह मंजूर नहीं था। ब्रह्म प्रकाश केंद्र सरकार से Delhi के लिए अधिक शक्तियों की मांग करने लगे। उनकी इस मांग ने केंद्र सरकार को नाराज कर दिया और उस समय के Delhi के चीफ कमिश्नर आनंद डी पंडित के साथ भी कई मुद्दों पर उनकी तनातानी चलती रहती थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने एक मीटिंग बुलाकर ब्रह्म प्रकाश को Delhi के मुख्यमंत्री के पद से हटा दिया। ब्रह्म प्रकाश 17 मार्च उन्नीस सौ बावन से 12 फरवरी 1955 तक Delhi के मुख्यमंत्री रहे। उनके बाद गुरुमुख निहाल सिंह को Delhi का नया मुख्यमंत्री बनाया गया। गुरुमुख निहाल सिंह उस जमाने के जाने माने शिक्षाविद थे। अठारह में पंजाब में उनका जन्म हुआ। उन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी से बीएससी इकोनॉमिक्स की डिग्री हासिल की। 1920 में उन्हें बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर की नौकरी मिल गई। इसके बाद वो कई अलग अलग कॉलेजेस में प्रिंसिपल के पद पर रहे। निहाल सिंह एक साल और दो दिनों तक Delhi के मुख्यमंत्री रहे। मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए उनके द्वारा किया गया ज्यादातर काम केंद्र सरकार के फैसले से ही प्रभावित था। अपने छोटे से कार्यकाल में उन्होंने जो सबसे प्रमुख काम किया था वो था शराबबंदी। मुख्यमंत्री बनने के कुछ समय के बाद उन्होंने Delhi में शराबबंदी लागू कर दी। शराबबंदी का यह मामला इतना बढ़ गया कि बात प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू तक पहुँच गई। इसके बाद नेहरू जी ने मुख्यमंत्री निहाल सिंह को पत्र लिखकर अपने फैसले पर पुनर्विचार करने को कहा, लेकिन निहाल सिंह अपने इस फैसले पर इतने अडिग थे कि प्रधानमंत्री के पत्र के बाद भी उन्होंने शराबबंदी समाप्त नहीं की। नेहरू ने निहाल सिंह को शराबबंदी के फैसले पर पुनर्विचार करने का पत्र 12 जुलाई 1956 को लिखा था और पत्र लिखने के लगभग ढाई महीने बाद ही केंद्र सरकार ने एक अहम फैसला लेते हुए 1 अक्टूबर 1956 को Delhi Vidhansabha ही समाप्त कर दी। विधानसभा समाप्त करने के बाद Delhi फिर से स्पेशल यूनियन टेरिटरी से यूनियन टेरिटरी बन गया और वहाँ केंद्र सरकार की सीधी हुकूमत शुरू हो गई। 1956 से उन्नीस सौ तिरानवे तक Delhi केंद्र सरकार के शासन में रही। उन्नीस सौ तिरानवे में Delhi को विधानसभा का दर्जा फिर से मिला, लेकिन यह आसानी से बिल्कुल नहीं मिला, बल्कि इसके लिए राजनीतिक पार्टियों को काफी ज्यादा संघर्ष करना पड़ा। Delhi को विधानसभा का दर्जा फिर से दिलाने की मांग सबसे पहले जनसंघ के द्वारा उठाई गई। जनसंघ भाजपा की ही मूल पार्टी थी और उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना Delhi में ही हुई। इसी बीच Delhi में महानगर परिषद और नगर निगम का गठन किया गया, जो यहाँ केंद्र सरकार के अधीन काम कर रही थी।
वैसे तो Delhi को विधानसभा दिलाने की लड़ाई अकेले जनसंघ लड़ रही थी, लेकिन अपनी राजनीतिक जमीन बचाने के लिए कांग्रेस भी इस मुद्दे पर जनसंघ के साथ खड़ी थी। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि उस समय केंद्र में कांग्रेस की ही सरकार थी, तो फिर कांग्रेस की Delhi इकाई किससे Delhi को विधानसभा का दर्जा दिलाने की मांग कर रही थी? 1970 में ये मांग जोर पकड़ने लगी, लेकिन इसी बीच केंद्र की इंदिरा गांधी सरकार ने देश में इमरजेंसी लागू कर दी और भारतीय लोकतंत्र के काले समय की शुरुआत हो गई। 1977 में देश में जनता पार्टी की सरकार बनी, जो कि भारत की पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी। जनसंघ का भी जनता पार्टी में विलय हो चुका था, लेकिन 1984 में जनसंघ जनता पार्टी से अलग हो गई और इसके नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी की स्थापना की। अब भाजपा के नेता Delhi को लेकर अपनी मांग और तेज करने लगे। अब ये मांग विधानसभा के दर्जे से आगे बढ़कर पूर्ण राज्य के दर्जे की मांग तक पहुँच गई थी। भाजपा नेता मदन लाल खुराना अपने पार्टी के दूसरे नेताओं के साथ मिलकर Delhi में जमीनी स्तर पर काम करने लगे। वो लोगों तक यह संदेश देने में कामयाब रहे कि Delhi का विकास तभी संभव है जब इसे विधानसभा और पूर्ण राज्य का दर्जा मिलेगा। विपक्षी पार्टी और आम लोगों की बढ़ती मांग को देखते हुए 1987 में केंद्र की राजीव गांधी सरकार ने जस्टिस बालकृष्ण की अगुवाई में एक कमेटी बनाई। इस कमेटी ने Delhi की राजनीतिक दलों और आम लोगों से बात करके और जमीनी स्तर पर सर्वेक्षण करके एक रिपोर्ट तैयार की। इस रिपोर्ट के साथ ही बालकृष्ण कमेटी ने केंद्र सरकार से सिफारिश की कि Delhi को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाए ताकि इसके विकास में आ रही रुकावटें दूर हो। इस रिपोर्ट के बाद 1991 में आखिरकार Delhi को राज्य का दर्जा मिल ही गया, लेकिन यह दर्जा पूर्ण राज्य का नहीं था। खैर, राज्य का दर्जा मिलने के बाद 1993 में Delhi के इतिहास का दूसरा विधानसभा चुनाव हुआ। 70 में से उनचास सीट जीतकर भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। कांग्रेस पार्टी सिर्फ 14 सीटें जीतने में ही सफल रही। इलेक्शन जीतने के बाद मदन लाल खुराना को भाजपा विधायक दल का नेता चुना गया और 2 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को उन्होंने Delhi के तीसरे मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। मदन लाल का जन्म 1936 में वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब में हुआ। बंटवारे के समय 12 साल की उम्र में वो अपने माता-पिता के साथ पाकिस्तान से भारत आ गए। उन्होंने Delhi यूनिवर्सिटी के किरोड़ीमल कॉलेज से बैचलर डिग्री हासिल की। इसके बाद इकोनॉमिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए उन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। ये वो जगह थी जहाँ से उन्होंने एबीवीपी के साथ जुड़कर अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की। मुख्यमंत्री के बाद मदन लाल अपने काम में लग गए। जो Delhi आज अपने मेट्रो की वजह से जानी जाती है, उस मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए डीपीआर यानी डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट के लिए जरूरी पैसे उन्होंने अपने पहले ही बजट में आवंटित किए थे। इनके कार्यकाल के दौरान ही मेट्रो मैन ई श्रीधरन को Delhi मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का डायरेक्टर बनाया गया। जब मदन लाल मुख्यमंत्री बने थे तब Delhi में पानी का संकट चल रहा था और हरियाणा के साथ यमुना नदी के पानी पर विवाद भी चरम पर था। उस समय हरियाणा में कांग्रेस की सरकार थी और भजन लाल बिश्नोई मुख्यमंत्री थे।
दलगत राजनीति से ऊपर उठकर मदन लाल ने भजन लाल के साथ बातचीत की और यमुना विवाद को सुलझा दिया। वो पाइपलाइन के ज़रिए Delhi में गंगा का पानी लेकर भी आए। मदन लाल पूरी निष्ठा के साथ अपने काम में लगे हुए थे, लेकिन 1996 में हवाला कारोबारियों से पैसे हासिल करने वाले नेताओं में इनका भी नाम आ गया, जिसके बाद इन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। इस लिस्ट में भाजपा और कांग्रेस दोनों पार्टी के कई नेताओं के नाम थे। हालाँकि बाद में कोर्ट से किसी के ऊपर आरोप साबित नहीं हो सका। खैर, मदन लाल खुराना दो साल छियासी दिनों तक Delhi के मुख्यमंत्री रहे। इन्होंने 26 फरवरी 1996 को अपने पद से इस्तीफा दिया और उसके अगले दिन 26 फरवरी को साहब सिंह वर्मा ने Delhi के चौथे मुख्यमंत्री के रूप में अपना कार्यभार संभाला। साहब सिंह का जन्म हुआ 1943 में Delhi में ही। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एमए की डिग्री हासिल की। इसके बाद लाइब्रेरी साइंस में उन्होंने पीएचडी भी किया। मुख्यमंत्री के रूप में साहब सिंह का कार्यकाल दो साल दो सौ अट्ठासी दिनों तक रहा। मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए उन्होंने मदन लाल खुराना की नीतियों को ही आगे बढ़ाया। जब साहिब सिंह का कार्यकाल लगभग पूरा होने वाला था और चुनाव को दो महीने से भी कम हुए थे, तब Delhi में प्याज की बढ़ती कीमत एक बहुत बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन गई। विपक्ष की राजनीति और लोगों का गुस्सा इतना बढ़ गया कि साहब सिंह को 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को इस्तीफा देना पड़ा। इस्तीफा देने के बाद वो सरकारी बस में बैठकर अपने घर लौट गए थे। 13 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को सुषमा स्वराज Delhi की नई मुख्यमंत्री बनी। सुषमा स्वराज का जन्म उन्नीस सौ बावन को हरियाणा में हुआ। उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी की पढ़ाई की। सुषमा स्वराज उस समय भी राजनीति में बड़ा नाम थी। 1977 से ही वो विधायक समेत कई अलग अलग पद संभाल चुकी थी। हालाँकि Delhi के मुख्यमंत्री के तौर पर उनका कार्यकाल सिर्फ़ बावन दिन का ही था। विधानसभा का कार्यकाल खत्म होने के बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में Delhi विधानसभा का चुनाव कराया गया। इस इलेक्शन में महँगाई का मुद्दा भाजपा के लिए घातक साबित हुआ। कांग्रेस 70 में से बावन सीटें जीतने में कामयाब रही, जबकि भाजपा को 15 सीट से ही संतुष्ट होना पड़ा। बहुमत हासिल करने के बाद शीला दीक्षित को विधायक दल का नेता चुना गया। 4 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को उन्होंने Delhi की मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद 2003 और 2008 में फिर से कांग्रेस ने शीला दीक्षित के नेतृत्व में Delhi विधानसभा चुनाव जीत लिया। इस तरह से शीला दीक्षित उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2013 तक लगातार 15 सालों तक Delhi के मुख्यमंत्री बनी रही। शीला दीक्षित का जन्म 1938 में पंजाब में हुआ था। उन्होंने Delhi यूनिवर्सिटी से एमए की डिग्री हासिल की थी। शीला दीक्षित को उन्नीस सौ चौरासी में राजीव गांधी राजनीति में लेकर आए थे। अपने पंद्रह साल के मुख्यमंत्री के कार्यकाल में शीला दीक्षित ने Delhi को एक आधुनिक शहर के रूप में विकसित भी किया। शीला दीक्षित ने शहर को ट्रैफ़िक की समस्या से निजात दिलाने के लिए 70 से ज़्यादा फ्लाईओवर्स का निर्माण कराया। Delhi के बड़े हिस्सों तक मेट्रो की सेवा उपलब्ध कराई। कई बड़े अस्पताल का निर्माण करवाया। इको फ्रेंडली एसी बस लेकर आई। अनऑथराइज्ड कॉलोनीज को रेगुलर कराने की पहल की। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की ओर भी ध्यान दिया।
डीटीसी के द्वारा डीजल बसों को हटाकर सीएनजी से चलने वाली बसों को चलाना शुरू कराया। Delhi में ब्यूटिफिकेशन एंड ग्रीनरी बढ़ाने के क्षेत्र में भी काम किया। And most importantly 2010 Commonwealth Games का सफल आयोजन भी कराया। हालाँकि कॉमनवेल्थ गेम्स का एक सफल आयोजन था, लेकिन इस आयोजन की आड़ में बहुत बड़ा घोटाला हुआ। शुरुआत में शीला दीक्षित का भी नाम इस घोटाले से जोड़ा गया था। इसके अलावा 2012 में हुए निर्भया कांड की वजह से भी महिला सुरक्षा के मुद्दे पर वो विपक्ष के निशाने पर आ गई। इस वजह से शीला दीक्षित सरकार विरोधी लहर का सामना करने लगी। वहीं दूसरी ओर अब Arvind Kejriwal अपनी एक नई पार्टी बनाकर Delhi के राजनीति में अपनी जमीन तैयार करने लगे। लेकिन 2013 में जब चुनाव हुआ तो किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला। 32 सीटों के साथ भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनी। 28 सीटों के साथ केजरीवाल की आम आदमी पार्टी दूसरी बड़ी पार्टी बनी और कांग्रेस के खाते में सिर्फ 8 सीटें ही आई। यहां तक कि शीला दीक्षित खुद अपनी सीट भी केजरीवाल से हार गई। कांग्रेस को भ्रष्टाचार के मुद्दे पर घेरकर चुनाव लड़ने वाले Arvind Kejriwal ने चुनाव के बाद कांग्रेस के समर्थन से ही Delhi में सरकार बना डाली। 28 दिसंबर 2013 को Arvind Kejriwal ने Delhi के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, लेकिन सिर्फ 48 दिन बाद 14 फरवरी 2014 को जन लोकपाल बिल के मुद्दे पर कांग्रेस ने उनका समर्थन करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। सरकार गिर जाने के बाद Delhi में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया। एक साल बाद 7 फरवरी 2015 को Delhi में फिर से चुनाव हुए। इस चुनाव में Arvind Kejriwal की आम आदमी पार्टी ने ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए 70 में से 67 जीतों पर दर्ज की। वहीं भाजपा सिर्फ 3 सीटें ही जीत पाई और कांग्रेस का तो खाता भी नहीं खुला। Arvind Kejriwal ने 14 फरवरी 2015 को Delhi के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। फिर 2020 में हुए विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने फिर से शानदार प्रदर्शन किया और 70 में से 62 सीट जीतने में सफल रही। इस बार भाजपा ने 8 सीट अपने नाम की। केजरीवाल का जन्म 1968 में हरियाणा में हुआ था। उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। राजनीति में आने से पहले केजरीवाल इंडियन रेवेन्यू सर्विस में जॉइंट कमिश्नर हुआ करते थे। 2006 में आईआरएस से इस्तीफा देकर वो भ्रष्टाचार के खिलाफ संघर्ष करते रहे और आखिरकार 2012 में उन्होंने खुद ही राजनीति में आने का फैसला किया। उसी साल उन्होंने आम आदमी पार्टी की स्थापना की। Arvind Kejriwal के द्वारा किए गए कामों की बात करें तो राजनीति में उनकी सबसे बड़ी ताकत फ्रीबीज रही है। वो लोगों को मुफ्त में सेवाएँ देने का वादा करके ही सत्ता में आए थे। Delhi के लोगों को केजरीवाल सरकार हर महीने 200 यूनिट बिजली और 20,000 लीटर पानी मुफ्त देती है। महिलाओं के लिए बस सेवा भी बिल्कुल मुफ्त है। बुजुर्गों के लिए मुफ्त तीर्थ यात्रा की भी योजना है। रोड एक्सीडेंट में जख्मी होने वाले लोगों के इलाज का खर्च भी Delhi सरकार उठाती है और 18 साल से ऊपर की हर महिला को प्रति महीने एक हज़ार रुपए का देने का वादा भी उन्होंने किया। इन फ्रीबीज के अलावा Arvind Kejriwal ने एजुकेशन एंड हेल्थ केयर में भी काफ़ी काम किया। उनके कार्यकाल में सरकारी स्कूलों की गुणवत्ता में काफ़ी सुधार हुआ, जिसका असर छात्रों के रिजल्ट्स में भी देखने को मिला। 2024 में सीबीएसई ट्वेल्थ रिज़ल्ट में Delhi के सरकारी स्कूल का पास परसेंटेज 96.99 परसेंट था, जो कि नेशनल एवरेज 87.98 परसेंट से लगभग 9 प्रतिशत ज़्यादा है। हेल्थ सेक्टर में भी केजरीवाल सरकार मोहल्ला क्लिनिक के ज़रिए लोगों को मुफ़्त में बेहतर इलाज उपलब्ध कराने का वादा करती है। केजरीवाल सरकार फ्री सर्जरी स्कीम भी चलाती है, जिसके तहत लगभग 1100 तरह की सर्जरीज मुफ़्त में की जाती हैं। केजरीवाल सरकार लोगों को लुभाने के लिए तो बहुत सारी मुफ़्त योजनाएँ चलाती है, लेकिन विडंबना देखिए कि जिस पार्टी की स्थापना ही करप्शन से लड़ने के लिए की गई, आज खुद इस पार्टी के कई बड़े नेता करप्शन के केस में जेल में बंद हैं। खुद मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया भी Delhi शराब घोटाले के आरोप में जेल में बंद है। केजरीवाल फ़िलहाल जेल से ही Delhi की सरकार चला रहे हैं।